हेलो गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आज का हमारा चर्चा का विषय है pharmacokinetics. तो आज के लेक्चर में हम एक छोटा सा ओवरव्यू लेंगे कि हम pharmacokinetics में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं और इसमें होता क्या-क्या है। तो सबसे पहले समझते हैं कि pharmacokinetics होता क्या है। तो pharmacokinetics दो वर्ड से मिलकर के बना हुआ है। पहला है क्या, फार्माको, दूसरा काइनेटिक्स। तो फार्माको का मतलब होता है मेडिसिन, ड्रग, एंड काइनेटिक्स का मतलब क्या होता है, मूविंग। मतलब इसमें हम ये समझेंगे कि ड्रग्स का मूवमेंट हमारे बॉडी में कैसे होता है। एंड इसी के बाद अगला चैप्टर है हमारा फार्माकोडायनामिक्स। तो उसमें हम क्या सीखेंगे कि ड्रग हमारे बॉडी के साथ क्या करता है, ठीक है। लेकिन इसमें हम क्या देखते थे कि हमारे बॉडी में ड्रग का मूवमेंट क्या होता, कैसे होता है। तो फिर pharmacokinetics का डेफिनेशन भी कुछ हम देख लेते हैं। तो pharmacokinetics क्या है, quantitative study of drug movement in through and out of the body. के इसमें क्या होता है कि ये स्टडी है किसका, ड्रग के मूवमेंट का, किस कैसे मूवमेंट का, थ्रू और पूरे बॉडी में हमारे। Okay, it is the study कि किस तरह से ड्रग्स हमारे बॉडी में अब्जॉर्ब होता है, डिस्ट्रीब्यूट होता है, मेटाबोलाइज होता है एंड एक्सक्रीट होता है। इसमें हमारा यही पढ़ना है, A D M E, absorb, absorption, distribution, metabolization and excretion of drug. इसमें pharmacokinetics से हमें क्या-क्या पता चलता है कि किसी भी ड्रग का रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, मतलब हम किसी ड्रग को किस रूट से एडमिनिस्टर करेंगे, इनटेक करेंगे, एंड हम उसके पता कर सकते हैं कि डोज। फॉर एग्जांपल आपने पिछले वीडियोस में जैसे रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन में हमने जाना कि अगर आप एंटेरल रूट से किसी ड्रग को अपने बॉडी में एडमिनिस्टर कराते हो तो वहाँ पर क्या होता है, फर्स्ट पास Metabolism. तो फिर उसमें क्या होता है कि ड्रग का कुछ अमाउंट जो होता है वो मेटाबोलाइज होता है एंड लॉस होता है, वहाँ पर Bioavailability उसकी थोड़ी सी कम जाती है। आगे पढ़ेंगे कि एक एक टर्म Bioavailability क्या होता है। तो फिर इसमें हम पता करते हैं कि एंटेरल रूट से अगर कोई ड्रग लेते हैं तो फिर उसका हायर डोज देते हैं, उसका डोज क्या देते हैं, हायर देते हैं। एंड अगर उसी ड्रग को हम पेरेंटरल रूट से देंगे, मतलब डायरेक्टली क्या करेंगे, उसको इंजेक्ट कर देंगे हमारे bloodstream में, तो उसका जो डोज होगा वो थोड़ा सा हम कम लेते हैं। And time of peak action के किस टाइम पे ड्रग लेने के कितनी देर के बाद हमारा जो एक्शन है उस ड्रग का वो सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है, या फिर किस टाइम पे एडमिनिस्टर करें उस ड्रग का कि उसका एक्शन सबसे ज़्यादा देखने को मिले। फॉर एग्जांपल कोई कोई ड्रग को हम लोग खाना खाने के बाद एडमिनिस्टर करते हैं, किस किसी तरह के ड्रग को हम लोग खाने से पहले एडमिनिस्टर करते हैं।
अगला क्या है हमारा ड्यूरेशन ऑफ एक्शन। कोई भी ड्रग कितनी देर में अपना असर दिखाएगा। कुछ ड्रग्स का टाइम 40 मिनट होता है, किसी का एक घंटा होता है, किसी का 5 मिनट होता है। तो ये सब हमें pharmacokinetics के स्टडी से पता चलता है कि कोई भी ड्रग कितनी देर में अपना एक्शन दिखाता है, कितनी देर में उसका Absorption होता है, Distribution होता है, Metabolism होता है। अगला क्या है हमारा frequency of administration of drug. तो फ्रीक्वेंसी से आप क्या समझते हैं कि जैसे आपको डॉक्टर ने दिया है कि खाने के बाद पैरासीटामोल की गोली लो, एंड उसका जो अगला डोज होगा वो ये है फ्रीक्वेंसी कि जैसे पैरासीटामोल की गोली आप लोग दिन में 2 या 3 मैक्स टू मैक्स खा सकते हो। तो यही फ्रीक्वेंसी कि हमारा जो ड्रग है वो हमारे बॉडी में जा रहा है एंड बॉडी में जाने के बाद वो अपना एडमिनिस्ट्रेशन हो रहा है, उसका लेने के बाद हमारा कितने टाइम पे वो उसका Absorption हो रहा है, Distribution हो रहा है, मेटाबॉलिज्म हो रहा है एंड एक्सक्रीट आउट हो रहा है। ये होता है हमारा फ्रीक्वेंसी कि उसके बाद जब पूरी तरह से एक्सक्रीट आउट हो जाए वो ड्रग, तभी हम दूसरा ड्रग उसका लेंगे। जैसे कोई कोई ड्रग होता है कि बड़ा स्लो स्लो Absorption होता है, तो फिर उसका अगर हम दूसरा डोज भी ले लेंगे तो फिर हमारे बॉडी में क्या हो जाएगा, उस ड्रग का अमाउंट बढ़ जाएगा, उससे क्या हो सकता है, हमें टॉक्सिसिटी हो सकता है। तो इसी वजह से ड्रग का जो होता है कि टाइम इंटरवल होता है कि हाँ ये ड्रग आपने इतनी देर में लिया तो इतनी देर बाद ही इसको लेना है, क्योंकि उतनी देर में हमारा ये सारा प्रोसेसेस कंप्लीट हो जाता है। तो ये था हमारा pharmacokinetics. अब इसमें हमें क्या देखना है कि होता कैसे है। तो जो हमारा ड्रग मॉलिक्यूल है वो एक बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन को पार करके ही जाता है। तो वो कैसे, जैसे कि हमारे अंदर बॉडी में प्रेजेंट है सेल्स, ठीक है, सेल्स में ऊपर लगा होता है क्या, biological membrane, lipid, lipid membrane, okay, lipids, ये सारे देखो स्किन के ऊपर भी क्या है, सेल्स के मेम्ब्रेन है, ये बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन जिसमें लाइफ है, ठीक है। तो फिर वो किस चीज़ का बना हुआ होता है, ये बाई लेयर होता है, कितना 100 एंगस्ट्रॉम तक वो थिक होता है। किस किस चीज़ों से मिलकर बना हुआ है, फॉस्फोलिपिड एंड कोलेस्टेरॉल से मिलकर के बना हुआ है। तो आज के वीडियो का चर्चा का विषय है हमारा ADME। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जनरली 10 नंबर के क्वेश्चंस में ये टॉपिक्स पूछे जाते हैं कि what do you understand by ADME। तो आज हम बस इसका ओवरव्यू लेंगे, ओके। तो यहाँ पर हमने एक खूबसूरत सी ड्राइंग बनाई है, आपको अगर लगता है तो वह खूबसूरत होगी। तो फिर इसमें क्या है, हमारा सबसे ऊपर माउथ बनाया है एंड आगे क्या आता है हमारा इसोफेगस, फिर क्या आता है? स्टमक, स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक है। तो जैसे हम किसी ड्रग को एंटेरल रूट से ले रहे हैं, हम किसी ड्रग को एंटेरल रूट से ले रहे हैं, वो क्या, कौन कौन से ड्रग्स को हम लोग ले सकते हैं एंटेरल रूट से? टैबलेट्स, कैप्सूल्स, सिरप्स। तो सपोज मैंने लिया एक टैबलेट, टैबलेट को लिया एंटेरल रूट से, माउथ से अंदर ओरल फॉर्म में, ठीक है। वो जाएगा ड्रग कहाँ हमारा? ईसोफेगस में। ईसोफेगस से वो कहाँ जाएगा? हमारे स्टमक के पास। स्टमक में क्या होगा? इसका डिसइंटीग्रेशन होगा। डिसइंटीग्रेशन मतलब टूटना। फिर क्या होगा? डिसइंटीग्रेशन होगा, ठीक है। एंड डिसइंटीग्रेशन होगा, टूटेगा, छोटे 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 पार्टिकल्स में टूटेगा, है ना। फिर उसके बाद क्या होगा? इसका डिसोल्यूशन होगा। फिर क्या होगा इसका? डिसोल्यूशन। डिसोल्यूशन का मतलब क्या होता है? घुलना। कि जैसे हमने ये हमारे हाथ में फॉर एग्जांपल पानी लिया, उसमें कितना अमाउंट चीनी डालेंगे, वो घुल रहा है, वो तो क्या चीनी उसमें क्या है? डिसॉल्व है, डिसोल्यूशन उसी का एग्जांपल है, ठीक है। तो डिसोल्यूशन होगा मतलब स्टमक के जो एसिड है उसमें क्या होगा, वो ड्रग मिक्स करेगा, ठीक है। और फिर डिसोल्यूशन होगा, फिर उससे क्या होगा, जो हमारा ड्रग है वो कुछ अमाउंट ऑफ ड्रग स्टमक के एपिथेलियल लाइनिंग से भी अब्जॉर्ब होगा एंड कुछ अमाउंट ऑफ ड्रग हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में ही अब्जॉर्ब होगा। एंड आपको पता है कि सबसे ज़्यादा Absorption अगर कहीं होता है तो वो स्मॉल इंटेस्टाइन में ही होता है, ओके। तो यहाँ पर से हमारा क्या होगा, Absorption होगा। तो यही है हमारा Absorption. अब्जॉर्ब होके वो कहाँ जाएगा, लीवर में। लीवर की बात बाद में करेंगे, हम पहले क्या समझते हैं कि अब्जॉर्ब होगा, फिर उसके बाद कहाँ जा रहा है, blood strem में। तो ये प्रोसेस जो है हमारा इनटेक से लेकर के ड्रग का Absorption हमारे blood strem तक, ये आता है हमारा Absorption. तो एक ओवरव्यू हो गया Absorption का। अब अगला है क्या अपना Distribution. Distribution में क्या होगा कि जैसे हमारा ड्रग मॉलिक्यूल पहुंच गया है कहाँ, ब्लड में। जैसे हमारा ड्रग मॉलिक्यूल पहुंच गया है ब्लड में, तो ब्लड में ब्लड कहाँ कहाँ पर जाता है, टिश्यूज में जाता है, ऑर्गन्स में जाता है, सेल्स में जाता है, है ना। तो फिर हमारा जो ड्रग है वो जो प्रेजेंट है ब्लड के अंदर, उसका Distribution होगा। वो क्या करेगा, फैलेगा अपने आप को। कहाँ इसका Absorption होगा, टिश्यूज के अंदर, टिश्यूज के अंदर सेल्स में अब Distribution होगा। बिल्कुल इसका क्या हो जाएगा, वो जगह जगह पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा इन द body. एंड कहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट होगा, जहां पर उसको एक्शन करना है। जैसे आप सोचो कि आपको सर में दर्द हो रहा है, ठीक है, सर में दर्द हो रहा है तो फिर आप मुंह से गोली खाते हो तो मुंह का दर्द दूर होना चाहिए, ऐसी बात नहीं है। मुंह से आएगा स्टमक में ओसोफेगस के थ्रू, फिर जाएगा कहाँ, स्मॉल इंटेस्टाइन में, यहाँ से होगा Absorption, बीच में आता है लीवर, उसकी बात हम Metabolism करेंगे। तो लीवर से फिर जाएगा कहाँ पर, हमारे Blood strem में। तो blood strem में जाएगा, जाने के बाद क्या होगा, उसका Distribution होगा, वो फैलेगा। फिर फैलते फैलते जहाँ पर सर में दर्द है तो फिर सर में भी ब्लड के थ्रू वो चला जाएगा, अपने साइट ऑफ एक्शन पे भी चला जाएगा। ठीक है, तो ये हुआ हमारा Distribution. तो ये अभी हम बात कर रहे थे एंटेरल रूट के drug के बारे में। और अगर कोई drug हम पैरेंटरल रूट से ले लें, फॉर एग्जांपल डायरेक्टली अगर हम क्या ले लें, उसका इंजेक्शन ले लें, जैसे कि क्या क्या ले सकते हैं इंजेक्शन में, आईवी ले सकते हैं, इंट्रावेनस आईएम ले सकते हैं, इंट्रामस्कुलर आईडी ले सकते हैं, इंट्राडर्मल सबक्यूटेनियस, या फिर टॉपिकल में भी अगर हम लेंगे क्यूटेनियस से, जैसे जो पैच के फॉर्म में आता था, पैच के फॉर्म में आता था वो भी क्या होता था, डायरेक्टली हमारे blood strem में जाता था। ओके, तो यहाँ से भी अगर हम लेंगे तो यहाँ पर क्या होगा, हमारा Distribution होगा, ब्लड में डायरेक्टली पहुंचेगा। ओके, ब्लड में पहुंचने के बाद क्या होगा, टिश्यूज में drug हमारा सप्लाई होगा, डिस्ट्रीब्यूट करेगा, साइट ऑफ एक्शन पे पहुंच जाएगा। ओके, तो फिर ये था हमारा Distribution. अगला है क्या अपना Metabolism. ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। एंड Metabolism का दूसरा नाम क्या होता है, बायो ट्रांसफॉर्मेशन। तो बायो ट्रांसफॉर्मेशन से आप क्या समझते हो, ट्रांसफॉर्मेशन मतलब उसका फॉर्म चेंज हो रहा है। ट्रांसफॉर्मेशन में क्या होता है, उसका फॉर्म चेंज होता है। तो फिर फॉर एग्जांपल इसमें क्या होता है कि टिश्यूज में Metabolism होता है, एंड आपको पता है कि सबसे ज़्यादा Metabolism होता है किसी और ऑर्गन में तो फिर वो है हमारा लीवर। ओके, सबसे ज़्यादा प्राइमरी ऑर्गन है जहाँ पर हमारा सबसे ज़्यादा क्या होता है, Metabolism होता है। तो फिर हमारा Metabolism का प्रोसेस में क्या होता है कि वैसा drug जो हम स्टमक से या फिर स्मॉल इंटेस्टाइन से अब्जॉर्ब होके जाएगा लीवर में, तो कुछ ऐसे drug होते हैं जो कि इस फॉर्म में नहीं होते हैं कि डायरेक्टली वो एक्सक्रीट आउट हो जाए, और कुछ ऐसे भी drug होंगे जो कि हम डायरेक्टली एक्सक्रीट आउट हो सकता है इस फॉर्म में होते हैं, जैसे इनएक्टिव और एक्टिव का कॉन्सेप्ट आता है इसमें। तो फिर लीवर क्या करेगा, drug का फॉर्म को चेंज करेगा, मतलब ट्रांसफॉर्मेशन होता है उसमें। वो कैसे, वो इस फॉर्म में कन्वर्ट करेगा कि जो drug हमारा है वो आसानी से क्या हो जाए, एक्सक्रीट आउट हो जाए। इस फॉर्म में वो चेंज करता है ताकि हमारा जो excretion का प्रोसेस है स्टूल के थ्रू, यूरिन के थ्रू, वो आसान हो जाए। ठीक है, तो ये होता है हमारा Metabolism. ऐसा तो है नहीं कि drug हम खाएंगे तो हम अपने body में ही स्टोर करे रहेंगे, तो ये काम भी तो किसी को करना है, निकालने का काम। जैसे आपके घर में कचरा होता है तो फिर उसको आप लोग बाहर निकालते हो, तो फिर ये काम क्या होता है लीवर का, कि जैसे आपके body में एक्सेस drug हो रहा है तो फिर उसका Metabolism करवाएगा या फिर उसको ऐसे फॉर्म में चेंज करेगा जिसको कि क्या हो जाए, आसानी से वो एक्सक्रीट आउट कर सके किडनी के थ्रू, यूरिन के थ्रू या फिर। तो अब देखते हैं कि लीवर में होता क्या है। तो लीवर में क्या होता है कि हमारा Hepatic microsomal metabolising enzyme present होता है। इसमें ये सारे सेल्स होते हैं जो कि क्या करते हैं, हमारे Metabolism के प्रोसेस को आगे बढ़ाते हैं। तो लीवर क्या करता है, फॉर एग्जांपल ड्रग के फॉर्म को चेंज करता है। जैसे कि अगर कोई ड्रग हमारा एक्टिव फॉर्म में है तो उसको किस फॉर्म में चेंज कर देगा, इनएक्टिव फॉर्म में। या फिर अगर जो है ड्रग हमारा एक्टिव फॉर्म में है उसको और किस फॉर्म में चेंज करेगा, लेस एक्टिव फॉर्म में, लेस एक्टिव फॉर्म में उसको चेंज कर देगा। या फिर अगर ड्रग हमारा इनएक्टिव फॉर्म में है तो फिर उसको किस फॉर्म में चेंज कर देगा, एक्टिव फॉर्म में। एग्जाम्पल है इसका लेवा डोपा। तो एक एक अगर हम इन सब की वीडियोस बनाएंगे तो उसमें हम लोग आसानी से हम लोग उसको एक एलैबोरेट करके पढ़ेंगे। अभी बस हम इस पर ओवरव्यू ही ले रहे हैं। तो फिर जो हमारा ड्रग मॉलिक्यूल है वो हमारा क्या हो जाएगा, इजीली एक्सक्रीट आउट होने लायक बना देता है। वो काम कौन करता है, लीवर। ओके, और फिर अगर वो ड्रग हमारे बॉडी में रह जाएगा, ठीक है, तो फिर अगर वो स्टोर हो जाएगा तो फिर उससे क्या हो सकता है, टॉक्सिसिटी बढ़ सकती है ड्रग की हमारे ब्लड में। ओके, तो फिर इसी में एक एग्जांपल हम लेते हैं क्या, कि अगर दो रूट के बारे में हम बात करेंगे, लीवर का इसमें रोल कैसे है। जैसे कि अगर हम ले रहे हैं कोई ड्रग एंटेरल रूट से एंड दूसरा ड्रग हम ले रहे हैं, सेम ड्रग ले रहे हैं, उसको हम कौन से रूट से ले रहे हैं, पेरेंटरल रूट से। तो अगर हम एक ड्रग लेंगे स्ट्रेप्टोमाइसिन या फिर कोई ड्रग ले सकते हैं इंसुलिन, ठीक है, तो इंसुलिन अगर हम लेंगे एंटेरल रूट से, ठीक है, तो एंटेरल रूट से क्या होगा, सबसे पहले ड्रग हमारे माउथ से कहाँ जाएगा, ओसोफेगस में जाएगा, ठीक है, फिर कहाँ जाएगा, स्टमक में जाएगा, फिर कहाँ जाएगा, स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा, फिर कहाँ जाएगा, हेपेटिक पोर्टल वेन से। हेपेटिक पोर्टल वेन से कहाँ जा रहा था, लीवर में, ठीक है। तो अब देखते हैं यहाँ पर काम कैसे हो रहा है। एंटेरल रूट से यानी ओरल रूट से, तो फिर वो हमारे मुंह से जाएगा ओसोफेगस में, स्टमक में, वो हमारा स्ट्रेप्टोमाइसिन जो है तो वो हमारा क्या हो जाएगा, लीवर में आने के बाद फर्स्ट पास Metabolism होता है, Metabolism हम अभी पढ़ रहे हैं, तो लीवर क्या करता था, फर्स्ट पास Metabolism करता है। तो फिर उससे क्या होगा कि हमारा जो स्ट्रेप्टोमाइसिन ड्रग है वो फर्स्ट पास Metabolism में पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। उसकी क्या हो जाएगी, Bioavailability बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वो जो लीवर है वो इसको पूरी तरह से क्या कर देगा, इन स्ट्रेप्टोमाइसिन को क्या कर देगा, पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर देगा। इसीलिए हम लोग स्ट्रेप्टोमाइसिन या इंसुलिन जैसे ड्रग्स ओरल रूट से या एंटेरल रूट से नहीं देते हैं, क्योंकि इसमें क्या हो जाता है, लीवर में Metabolism हो जाता है। एंड अगर हम इन ड्रग्स को देना है, जैसे इंसुलिन किसको देते हैं, प्रोफाइलेक्सिस ऑफ डायबिटीज़ के लिए, मतलब डायबिटीज़ के ट्रीटमेंट के लिए देते हैं। तो फिर ये हम क्या कर सकते हैं कि फॉर एग्जांपल हम वैसे पेशेंट को जिनको इंसुलिन चाहिए उनको हम लोग पेरेंटल रूट से देंगे। कौन से रूट से? इंट्रा डर्मल रूट से। फॉर एग्जांपल इंट्राडर्मल या सबक्यूटेनियस रूट से अगर हम इसको दे सकते हैं, या फिर कोई भी इंजेक्शन वाले फॉर्म में दे सकते हैं, तो फिर उसमें क्या होगा, हमारा लीवर का कोई रोल नहीं है, मतलब फर्स्ट पास Metabolism क्या हो गया, स्किप हो गया। फर्स्ट पास Metabolism क्या होता है कि जो ड्रग है वो हमारा स्टमक से या स्मॉल इंटेस्टाइन से अब्जॉर्ब होके, उसके एपिथेलियल लाइनिंग से अब्जॉर्ब होके हेपेटिक पोर्टल वेन से कहाँ पहुँचता है, लीवर में। लीवर में क्या होता है, उसका Metabolism होता है। फिर उसके बाद कहाँ जाता है वो, ब्लड में। इतना लंबा प्रोसेस होता था। तो फिर अगर हम वैसे ड्रग्स को कैसे देंगे, पेरेंट्रल रूट से देंगे, तो फिर उसका हमारा क्या हो सकता है, फर्स्ट पास Metabolism नहीं होगा, यानी लीवर का बाईपास कर दिया हमने, ठीक है। तो Metabolism में ये आता है हमारा। एंड लीवर का काम क्या है कि ट्रांसफॉर्मेशन या चेंज करना, ठीक है। एक्टिव फॉर्म को इनएक्टिव फॉर्म में कर देगा, या एक्टिव फॉर्म को लेस एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट कर देगा, इनएक्टिव फॉर्म को एक्टिव फॉर्म में भी कन्वर्ट कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल है क्या इसका ड्रग का, लिवर डोपा, ठीक है। तो ये था हमारा Metabolism. Bioavailability क्या होती है कि अगर, अगर हमारा कोई ड्रग है तो किस रेट से वो ड्रग हमारे ब्लड में पहुँच रहा है, कितना अमाउंट ऑफ ड्रग हमारे ब्लड में पहुँच रहा है, ताकि वो अपना क्या दिखा सके, थेराप्यूटिक एक्शन दिखा सके। तो यही होता था हमारा क्या, Bioavailability. तो फिर इसमें क्या हो रहा है, अगर हम किसी ड्रग को ओरल रूट से देंगे तो फिर उसका जो हमें डोज रखना पड़ेगा तो वो हाई रखना पड़ेगा। क्यों रखना पड़ेगा? क्योंकि कुछ अमाउंट ऑफ ड्रग हमारा लीवर में क्या हो जाएगा, मेटाबोलाइज हो रहा है। लीवर में क्या हो जा रहा था, वो मेटाबोलाइज हो जा रहा था। उसको थोड़ा अमाउंट ऑफ ड्रग को क्या करना पड़ेगा, बढ़ा करके देना पड़ेगा as compare to parenteral routes. For example 650 M G अगर हम डोलो या पैरासीटामोल दे रहे हैं तो फिर अगर उसको पेरेंटरल रूट से देंगे तो उसका डोज हम क्या लेंगे, कम लेंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमारा यहाँ पे लीवर बाईपास हो गया, लीवर का कोई रोल नहीं है, मतलब लीवर में हमारा Metabolism नहीं हो रहा, तो ड्रग हमारा डिस्ट्रॉय कम हो रहा है, ठीक है। इसका Bioavailability क्या होता है, अगर हम पेरेंटल रूट से देते हैं, आईवी से, इंट्रावेनस से, तो हंड्रेड परसेंट Bioavailability होती है, मतलब हंड्रेड परसेंट ऑफ ड्रग हमारा कहाँ जा रहा है, blood strem में जा रहा है। तो ये था हमारा Metabolism, जो Metabolism में बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एंड लास्ट वन था हमारा क्या, excretion. तो Metabolism कर कौन रहा था, लीवर कर रहा था। क्यों कर रहा था? ताकि आसानी से वो क्या हो सके, हमारे blood strem से एक्सक्रीट आउट हो सके अपना थेरेप्यूटिक एक्शन दिखाने के बाद। तो लीवर क्या कर रहा था, उसको चेंज कर रहा था ऐसे फॉर्म में ताकि वो आसानी से क्या हो सके, एक्सक्रीट आउट हो सके। तो excretion में क्या होता है हमारा कि हमारा जो ड्रग है वो हम एक्सक्रीट आउट करते हैं in the form of urine या फीसेस, ठीक है। इसमें हमारा किडनी का भी रोल होता है, वो फिल्टर करके एक्सक्रीट आउट कर देता है। तो फिर ये था हमारा एक शॉर्ट ओवरव्यू ADME pharmacokinetics के ऊपर। तो अगले लेक्चर में हम लोग Absorption को कवर करेंगे। Thank you.